नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का BHU पाठशाला के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मैं आज आप सबके सामने हिंदी की नई सीरीज लेकर प्रस्तुत हूँ, जो आप सबकी ही भारी डिमांड्स को देखकर हमारी टीम द्वारा तैयार किया गया है। इस पूरी सीरीज में हम एंट्रेंस से संबंधित हिंदी के जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक होंगे उन्हें पढ़ेंगे भी और उनका रिवीजन भी करेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम अपने आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं। हमारा आज का टॉपिक है हिंदी की भाषा और उसकी बोलियाँ। तो चलिए इस पूरे टॉपिक में हम देखते हैं हिंदी की भाषा क्या है और उसकी बोलियाँ कितने प्रकार की होती हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं हिंदी की ये जो भाषा है, भाषा होती क्या है और भाषा है क्या चीज़। तो भाषा वह साधन होता है जिसके द्वारा कोई मनुष्य अपने मन के भाव और विचार को बोलकर और लिखकर प्रकट करता है, तथा सामने वाला व्यक्ति जो होगा वह दूसरे व्यक्ति के मन के भाव और विचारों को सुनकर और पढ़कर ही समझ सकता है भाषा के माध्यम से। मैं अभी आप लोगों के सामने बोल रही हूँ, मैं अपने मन के भाव और विचारों को आप लोगों के सामने या तो लिखकर या तो बोलकर प्रकट कर रही हूँ, और आप भाषा के माध्यम से ही या तो सुनकर या पढ़कर मेरे मन के भाव और विचार को समझ रहे हैं। यदि मैं अभी कुछ ना बोलूँ, कुछ ना लिखूँ, तो आप नहीं समझ सकते हैं कि हमारे मन में कौन सी विचार चल रही हैं और कौन सी भावनाएं मेरे मन में चल रही हैं। तो ये भाषा ही है जिसके माध्यम से आप समझ पा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं भाषा के विकास का क्रम क्या रहा। ये क्रम उसी प्रकार रहा जैसे हमारे गांव का विकास होता है। पहले गांव आता है, फिर आपका गांव जब विकसित होता है थोड़ा तो वह कस्बे में बदल जाता है, और कस्बा जब विकसित होता है, कस्बे में जब आधुनिकता आती है तो उस उसे शहर बोल देते हैं, वो शहर में परिवर्तित हो जाता है। ठीक उसी प्रकार पहले आपका बोली आता है। जब आपका बोली का विकास होता है, बोली विकसित होती है, तो यह उपभाषा के अंतर्गत आ जाता है, और ये उपभाषा जब और विकसित होती है तो भाषा का विकास, भाषा का विकास होता है। ये क्रम इसी प्रकार चलता है, पहले बोली, फिर उपभाषा, फिर भाषा का विकास। तो चलिए ये देखते हैं कि ये बोली आखिर है क्या। बोली तो स्थानीय रूप से, क्षेत्रीय रूप से जो हम प्रयोग करते हैं वह बोली है। स्थानीय व्यवहार में जो प्रयोग किया जाता है भाषा, मतलब भाषा का जो अल्प विकसित रूप है, सबसे कम विकसित, वह आपका बोली ही है। जो लोक व्यवहार में प्रयोग किया जाता है वो बोली है। और बोली से, बोली का थोड़ा सा विकसित रूप उपभाषा होगा। उपभाषा में साहित्यिक रचनाएं भी की जाती हैं उपभाषा के अंतर्गत, जबकि बोली के अंतर्गत नहीं की जाती हैं। तो चलिए देखते हैं अब भाषा का परिवर्तन। भाषा में परिवर्तन होता क्यों है, भाषा भाषा परिवर्तन का क्या कारण है। हम देखते हैं कि हम एक ही राज्य में, जैसे हम यूपी लेते हैं अपना, हम यूपी में हैं तो यूपी के दो शहर ले लें, एक गोरखपुर ले लें, एक अयोध्या ले लें। तो गोरखपुर में भोजपुरी बोली जाएगी, अयोध्या में अवधी बोली जाएगी। आखिर इस परिवर्तन का कारण क्या है, तो चलिए इसे समझते हैं।
इस परिवर्तन का मुख्य कारण तो आपका स्थान विशेष की जलवायु है। मतलब हमारे देश, हमारा देश भौगोलिक विषमताओं वाला देश है। हर जगह की जलवायु अलग अलग होती है, हर एक देश का। फिर कई पीढ़ियों का अंतर भी है, पीढ़ियों में बदलाव, पीढ़ियों पीढ़ियों में बदलाव आने से उनकी मानसिक विचारधारा में परिवर्तन आएगा, ये परिवर्तन है। जैसे अगर हम बहुत पहले ले लें तो बहुत पहले अभी हम हमारे पापा के पापा और हमारे पापा ही अभी पिताजी शब्द इस्तेमाल करते थे, पिताजी शब्द इस्तेमाल करते थे। हम सब आए तो पापा पापा इस्तेमाल करते हैं। अभी कुछ बच्चे डैडी शब्द भी इस्तेमाल करते हैं और कुछ बच्चे तो डैडा शब्द भी इस्तेमाल करने लगे हैं। तो अब यह परिवर्तन हमारी मानसिक विचारधाराओं का परिवर्तन है। यह हम पर डिपेंड करता है कि हम यह परिवर्तन कैसे लेते हैं, हम परिवर्तन करेंगे या नहीं। अब हम आगे चल के क्या बुलाएंगे, पिताजी बुलाएंगे, पापा बुलाएंगे, हमारे बच्चे क्या बुलाएंगे, आपके बच्चे क्या बुलाएंगे, ये हमारे ऊपर और आपके ऊपर निर्भर करता है कि वो क्या बुलाएंगे। तो ये मानसिक, ये एक मानसिक विचारधारा जो था उसकी परिवर्तन है। धीरे धीरे ऑर्गेनाइज्ड होते चले जा रहे हैं हम, तो ये उसकी परिवर्तन है। चलिए देखते हैं बीसवीं शताब्दी में आचार्य ग्रियर्सन ने हिंदी क्षेत्र को किस प्रकार से विभाजित किया था। आप सब सर जॉर्ज ग्रियर्सन के विषय में एक फैक्ट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। बीसवीं शताब्दी में भाषा का जो आचार्य ग्रियर्सन ने विभाजन किया था भाषा हिंदी के क्षेत्र का, वह आपका अम्बाला जो कि हरियाणा में पड़ता है, वहाँ से लेके आपके बनारस तक का क्षेत्र उन्होंने डिवाइड किया था। फिर उत्तर में जाते हैं वो तो नैनीताल जो कि उत्तराखंड में है, वहाँ से दक्षिण के बालाघाट मध्य प्रदेश तक हिंदी का क्षेत्र उन्होंने निश्चित किया था। ये ध्यान देने वाली बात है कि सर जॉर्ज ग्रियर्सन ने बिहारी, राजस्थानी और पहाड़ी बोली को हिंदी के अंतर्गत नहीं लिया। इन बोलियों को उन्होंने नहीं लिया, लेकिन वर्तमान समय में ये हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। बिहारी, राजस्थानी और पहाड़ी बोली, ये सभी बोली हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत वर्तमान समय में आती है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि आचार्य ग्रियर्सन ने बिहारी, राजस्थानी और पहाड़ी बोलियों को हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत लिया था या नहीं लिया था, तो आप सब अब इसका आंसर बता सकते हैं। मुझे इतना उम्मीद है कि आप सब इसका आंसर देने के काबिल हो चुके हैं। चलिए देखते हैं भाषा, हिंदी भाषा के जो क्षेत्र हैं उसका वर्गीकरण किस प्रकार किया गया। तो हिंदी भाषा के क्षेत्र का वर्गीकरण दो प्रकार से किया गया है, दो भागों में विभाजित किया गया है। एक पूर्वी हिंदी का क्षेत्र, पश्चिमी हिंदी क्षेत्र। पूर्वी हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन से प्रदेश आए, कौन कौन से राज्य आते हैं आपके, कौन कौन सा क्षेत्र आता है? तो कानपुर से मिर्जापुर, लखीमपुर, नेपाल की सीमा से लेके दुर्ग बस्तर की सीमा तक पूर्वी हिंदी का क्षेत्र आता है आपका। पूर्वी हिंदी कानपुर से मिर्जापुर, लखीमपुर, नेपाल की सीमा से दुर्ग बस्तर तक का है। अगर कोई पूछ ले कि इन्हीं इन्हीं क्षेत्रों के बीच में कोई एक प्लेस दे के, कोई एक स्थान क्षेत्र का नाम दे के कोई पूछ ले कि ये किस हिंदी के अंतर्गत आता है, तो आप सब बता सकते हैं कि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आता है। और पश्चिमी हिंदी आपका राज पश्चिम में पंजाब और राजस्थान की सीमा से लेके पूर्व में अवधी बघेली बोली की सीमा तक है। अगर पूछ ले कोई कि पंजाब जो है किस हिंदी क्षेत्र में आता है, तो आप बताने की बता सकते हैं कि पश्चिमी हिंदी के क्षेत्र में आता है। तो चलिए आगे देखते हैं। उपभाषाएं, विभाषाएं और बोलियां और प्रांतीय भाषाएं हैं क्या? तो किसी भी प्रदेश में जो बोलचाल की और साहित्यिक रचना की भाषा होती है वही आपकी उपभाषा कहलाती है, वही आपकी बोली कहलाती है। जो साहित्यिक रचना की भाषा होती है, जो आम बोलचाल की भाषा होगी उसी में रच साहित्यिक रचनाएं की जाती हैं। जैसे अब आपका भोजपुरी है तो भोजपुरी में भी रचनाएं हुई हैं। फिर ब्रज भाषा में, ब्रज भाषा जहाँ की बोलचाल है, ब्रज भाषा के कवि उस ब्रज भाषा के क्षेत्र के कवि ब्रज भाषा में रचना किए हैं। अवधी में आपका रामायण, रामचरितमानस की रचना अवधी में की गई आपकी। तो ये साहित्य की रचना भी आम बोलचाल की भाषा में ही किया जाता है। अब हिंदी के रूप देखते हैं। प्राकृत रूप में जो है हिंदी हमारा, वह सबसे पहले पांच रूपों में पाया जाता था। प्राकृत रूप में महाराष्ट्री, शौर शौरसेनी, अर्धमागधी, मागधी और पैचासी। अब इन्हीं पांच प्राकृत रूपों के अपभ्रंशों को, यानी इन्हीं पांचों से हमने पांच भाषा और विकसित किया, पांच उपभाषा, राजस्थानी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी और पहाड़ी हिंदी। इन्हीं पांचों से, इन्हीं पांच प्राकृत भाषाओं से इन पांच उपभाषाओं का विकास हमने किया है, इन्हीं पांच भाषाओं से। अब ये देखते हैं कि इन्हें इन्हें उपभाषा क्यों कहा जाता है। तो राजस्थानी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी और पहाड़ी को उपभाषा क्यों कहा जाता है? ये इन्हें उपभाषा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके अंतर्गत भी अनेक बोलियां आती हैं। इनके अंतर्गत बहुत सारी, इन पांचों के अंतर्गत मुख्यतः अट्ठारह बोलियां आती हैं। उसके अतिरिक्त भी हैं लेकिन मुख्यतः अट्ठारह बोलियां आती हैं। तो इसीलिए इन्हें उपभाषा कहा जाता है क्योंकि इनके अंतर्गत भी अभी बोलियां और उपबोलियां आएंगी। अभी हम देखें तो पहाड़ी हिंदी में आपका कोई भी साहित्य उपलब्ध नहीं है। अगर आपका क्वेश्चन पूछे कि ऐसा कौन सा हिंदी है जहाँ पे कोई भी साहित्य उपलब्ध नहीं है, तो आप आसानी से बता सकते हैं कि पहाड़ी हिंदी में आपका कोई भी साहित्य, एक भी साहित्य पहाड़ी हिंदी में लिखा ही नहीं गया है आज तक।
पहाड़ी हिंदी ऐसा हिंदी है जिसके अंतर्गत एक भी नहीं है। पहाड़ी हिंदी को छोड़कर आपकी राजस्थानी, पश्चिमी, पूर्वी, बिहारी, इन चारों में रचनाएं, साहित्यिक रचनाएं मिलती हैं, लिखी गई हैं, लेकिन पहाड़ी हिंदी में आपकी कोई रचनाएं नहीं है, कोई साहित्यिक रचना नहीं है। तो ये ध्यान में रखिएगा पॉइंट। चलिए आगे चलते हैं। हिंदी की उपभाषाएं और उनके अंतर्गत कौन-कौन सी बोलियां आती हैं। तो आपने पहले पढ़ाई की पांच उपभाषाएं हैं, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी, बिहारी और पहाड़ी। पांच उपभाषाएं हैं और इन पांच उपभाषाओं में छः अट्ठारह बोलियां आती हैं आपकी। मुख्यतः ये अट्ठारह काउंट करेंगे तो ये अट्ठारह आएगा, अट्ठारह बोलियां आती हैं। तो चलिए देखते हैं इन्हें याद कैसे रखेंगे। अब पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आपका कौरवी, हरियाणवी, दक्कनी, ब्रजभाषा, बुंदेली और कन्नौजी आती है। तो अब इसे बोल सकते हैं K H D B B K. इसे तोड़ के K H D, K for Kaurvi, H for Haryanvi, Dakhini, Brajbhasha, Bundeli और कन्नौजी। तो आप के एच डी और बी बी के पढ़ सकते हैं। इन्हें अलग अलग तीनों, पहले तीन के एच डी और बी बी के। अब कभी भी एग्जाम में आए तो आप के फॉर कौरवी, हरियाणवी, दक्कनी लिख सकते हैं ऐसे। फिर पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आपका सबसे आसान सा आता है अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। ए बी सी, आपका ए बी सी किसके अंतर्गत आता है? पूर्वी हिंदी के अंतर्गत। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आपका ए बी सी आता है। और आपकी राजस्थानी के अंतर्गत मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती और मालवी आती है। तो इसे लिख सकते हैं एम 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 जे। आपके काशी हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक महामना मदन मोहन मालवीय। तो आप ऐसे देख सकते हैं कि महामना मदन मोहन मालवीय जी। राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत कौन आता है? Mahamana Madan Mohan Malviya ji. M M M J आपका राजस्थानी हिंदी, राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत एम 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 जे बोलियां आती हैं, मारवाड़ी, मेवाती, मालवी और जयपुरी। और बिहारी हिंदी आपका आता है, तो बिहारी हिंदी आपके काशी हिंदू विश्वविद्यालय का एक महिला महाविद्यालय, महिला महाविद्यालय एम एम वी एक कॉलेज है जो कि मेन कैंपस में आता है आपका, ये गर्ल्स के लिए है। तो आप एम एम वी, ये वी के जगह पे आप बी बी कर देंगे, एम एम बी।
Magahi Maithili Bhojpuri M M B. तो ये वी की जगह पे बी कर देंगे। M M B M M B से आप एम एम बी याद रख सकते हैं। ये आपका पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत दो बोली आती है, कुमाऊनी और गढ़वाली। तो इसे उल्टा याद करते हैं, गढ़वाली जी और के फॉर कुमायूनी। तो आपका जी के किसके अंतर्गत आता है? पहाड़ी उपभाषा के अंतर्गत जी के आता है आपका। तो चलिए आगे देखते हैं राजस्थानी हिंदी। अब देखेंगे कि एक राजस्थानी बिहारी सभी उपभाषाओं, सभी हिंदी उपभाषाओं के अंतर्गत कौन कौन सी जनपद, कौन कौन से राज्य और कौन कौन सी बोलियां आती हैं। राजस्थानी हिंदी पूरे राजस्थान में बोली जाती है। ये नाम से ही आपको स्पष्ट है कि राजस्थानी यानी कि राजस्थान में बोला जाता होगा। तो राजस्थान में और सिंध और मालवा जनपद में भी राजस्थानी हिंदी बोली जाती है। और इसकी जो प्रमुख बोलियां हैं वह मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती और मालवी हैं। यानी यम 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 जे, इसको याद करने का ट्रिक आपका यम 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 जे, महामना, मदन मोहन, मालवीय जी, ये हो गया। और राजस्थानी साहित्य, राजस्थानी साहित्य के अंतर्गत ही आपके मीराबाई जी के पद आते हैं। मीरा के पद आपका राजस्थानी साहित्य के अंतर्गत ही आता है। चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं बिहारी हिंदी, जो कि बहुत, बिहारी हिंदी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि भोजपुरी, भोजपुरी की वजह से सबसे ज़्यादा आपका महत्वपूर्ण हो जाता है बिहारी हिंदी, क्योंकि हिंदी बोलियों में सबसे अधिक बोली जाने वाली बोली कौन सी है? भोजपुरी। हिंदी बोलियों में सबसे अधिक बोली जाने वाली भोजपुरी बोली भोजपुरी है। ये आपका हिंद, बिहारी हिंदी के अंतर्गत आपका बिहार, बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश, ये तीनों राज्यों में बोली जाती है। उत्तर प्रदेश के भी कुछ भाग में बोला जाता है, जैसे उत्तर प्रदेश के बनारस हुआ, मिर्ज़ापुर हुआ, आजमगढ़, बलिया, गोरखपुर, देवरिया, बस्ती। उत्तर प्रदेश के पूर्वी जो पूर्वांचल जो है, पूर्वांचल एरिया में ये भोजपुरी बोला जाता है। और वहीं बिहार के पश्चिमी क्षेत्र में आरा, बक्सर, सासाराम, ये पश्चिमी क्षेत्र में बिहार के बोला जाता है भोजपुरी। अब भोजपुरी के जो रचनाकार हैं आपके, भोजपुरी के प्रसिद्ध रचनाकार आपके बिहारी भिखारी ठाकुर जी हैं। भिखारी ठाकुर आपके भोजपुरी के प्रसिद्ध रचनाकार हैं, जो भोजपुरी के शेक्सपियर भी कहे जाते हैं और भोजपुरी के भारतेंदु भी कहा जाता है भिखारी ठाकुर को। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि भोजपुरी का शेक्सपियर या भोजपुरी का भारतेंदु किसे कहा जाता है? भिखारी ठाकुर को।
और आपका ये मगही, मैथिली, अंगिका। मैथिली, आपका मैथिली क्लियर है कि मिथिला प्रदेश, जहाँ की आपकी सीता जी थी, ये मिथिला प्रदेश से आपका मैथिली बना है, मिथिला प्रदेश। मग, मगही आपका पटना में बोला जाता है, पटना में, गया में मगही बोला जाता है। जबकि पूर्णिया में आपका, पूर्णिया में आपका पूर्णिया, मुजफ्फरपुर, दरभंगा और मुंगेर, इन इलाकों में मैथिली बोला जाता है। चलिए आगे देखते हैं। पहाड़ी हिंदी। पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत अनेक कई बोलियां आती हैं, लेकिन हिंदी साहित्य के डॉक्टर धीरेन्द्र कुमार वर्मा जो हैं, हिंदी साहित्य के बहुत बड़े साहित्यकार रहे हैं, तो उन्होंने इसे तीन भागों में विभाजित किया है, पश्चिमी पहाड़ी, मध्य पहाड़ी, पूर्वी पहाड़ी। पश्चिमी पहाड़ी का जो आपका क्षेत्र है वह शिमला का सीमावर्ती क्षेत्र है, जिसमें कोई साहित्यिक रचना ही नहीं मिलती। और मध्य पहाड़ी को भी उन्होंने दो भागों में बांट दिया आपका, यही जी और के वाले भाग में, कुमाऊनी और गढ़वाली। तो कुमायूनी तो कुमायूं प्रदेश से नैनीताल जिलों में बोला जाता है, और गढ़वाली मसूरी के निकटवर्ती, मसूरी के निकट जो भी क्षेत्र होंगे वहाँ बोला जाता है गढ़वाली। ये पहाड़ी हिंदी में आपकी कोई भी साहित्यिक रचना नहीं पाई जाती। ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट है पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत आपका कि पहाड़ी हिंदी में कोई भी साहित्यिक रचना नहीं पाई जाती है। और पूर्वी पहाड़ी का क्षेत्र नेपाल देश है, पूर्वी पहाड़ी का क्षेत्र नेपाल देश है। चलिए पूर्वी हिंदी, पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आपका कौन कौन सा क्षेत्र आता है? कानपुर से मिर्जापुर, लखीमपुर की उत्तरी सीमा से दुर्ग बस्तर की सीमा तक आपका पूर्वी हिंदी आता है। और पूर्वी हिंदी भाषा के अंतर्गत आपकी तीन बोलियां आती हैं, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, जिसमें से सबसे अधिक साहित्य आपका अवधी में मिलता है। अवधी आपका अयोध्या में, प्रयागराज, लखनऊ, गोंडा, सीतापुर, अमेठी, इन सारे इलाकों में बोला जाता है। अवधी के अंतर्गत अवधी के सबसे महत्वपूर्ण रचनाकार प्रसिद्ध कब आपके तुलसीदास जी हैं, मलिक मोहम्मद जायसी जी हैं, मंजन जी हैं, ये सब हैं। और तुलसीदास, तुलसीदास ने अवधी रामचरित अयोध्या को अवधपुर कहा ही है, अयोध्या को आपके अव, अवधपुर कहा है तुलसीदास जी ने, और अयोध्या से ही आपका अवधी बना है। तो इससे आप ये पॉइंट याद रखिएगा कि आपका रामचरितमानस जो है वह अवधी भाषा में है, रामचरितमानस आपका अवधी भाषा में है। अक्सर लोग पूछा जाए तो बोल देते हैं कि रामचरितमानस संस्कृत भाषा में है, परंतु रामचरितमानस आपका अवधी में है। मलिक मोहम्मद जायसी की रचनाएं अवधी में है, क्योंकि मलिक मोहम्मद जायसी भी आपके अमेठी से थे, अपने क्षेत्रीय क्षेत्रीय जो बोली है उसमें रचना उन्होंने किया। मलिक मोहम्मद जायसी जी आपके अवधी से, अवधी क्षेत्र से थे। आइए पश्चिमी हिंदी देखते हैं। पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी उपभाषा का क्षेत्र जो है आपका अम्बाला से लेकर कानपुर की पूर्वी सीमा और उत्तर में देहरादून से मराठी मराठी की सीमा तक आपका पश्चिमी हिंदी आता है। और साहित्य की दृष्टि से भी यह बहुत ही संपन्न उपभाषा, मतलब इसमें भी बहुत ज़्यादा साहित्य, आपको साहित्यिक रचनाएं मिलती हैं। इसके अंतर्गत पांच पांच बोलियां आती हैं, बांगुरू, कौरवी, ब्रजभाषा, बुंदेली और कन्नौजी। अब आपका इसमें सबसे इम्पोर्टेंट आ जाता है ब्रजभाषा, जो कि मथुरा, आगरा, अलीगढ़, एटा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इन सारे इलाकों में बोला जाता है। और ब्रजभाषा का जो केंद्र, मुख्य केंद्र कह सकते हैं, वो मथुरा आपका बोल सकते हैं मुख्य केंद्र। जैसे अवधि का मुख्य केंद्र अयोध्या बोल सकते हैं, उसी प्रकार ब्रजभाषा का जो हब, जिसे हब या मुख्य केंद्र बोल सकते हैं, वो आपका मथुरा रहा। इसके प्रमुख रचनाकार आपके बिहार बिहारी जी रहे हैं, बिहारी सतसई, उन्होंने रचना किया, ब्रजभाषा में ही है उनका। फिर सूरदास जी भी ब्रजभाषा में है। अधिकांशतः हम बोल सकते हैं कृष्ण भक्ति काव्य धारा के जो भी कवि रहे हैं मुख्यतः ब्रजभाषा के कवि रहे हैं वो। फिर आपका खड़ी बोली या कौरवी, ये कहाँ कहाँ बोला जाता है? ये आपका सहारनपुर, मेरठ, बागपत, इन सारे इलाकों में आपका कौरवी बोला जाता है। खड़ी बोली का ही दूसरा नाम कौरवी है, ये ध्यान रखिएगा कि खड़ी बोली को ही कौरवी बोला जाता है। अक्सर एग्जाम में कौरवी करके क्वेश्चन पूछ लेता है और बच्चे परेशान हो जाते हैं कि ये क्या है। तो कौरवी और खड़ी बोली एक ही है, खड़ी बोली को ही कौरवी कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब देख लेते हैं कि राज्यों के अकॉर्डिंग कौन सी, मतलब राज्य में, किस राज्य में कौन सी बोली बोली जाती है। उत्तर प्रदेश, आपका जो उत्तर प्रदेश है उसमें कौरवी, ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली, अवधी, भोजपुरी, इतनी भाषाएं बोली जाती हैं। कौरवी भी बोली जाती है, ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली, अवधी और भोजपुरी भी बोली जाती है। आपके उत्तराखंड में गढ़वाली और कुमायूनी बोली जाती है, कुमायूनी। जबकि आपके हरियाणा में हरियाणवी बोला जाता है। और कुछ अब खड़ी खड़ी बोली का भी उपयोग कुछ होने लगा है, नहीं तो मुख्यतः हरियाणवी बोला जाता है और खड़ी बोली का भी उपयोग होता है। राजस्थान में आपकी वही चार भाषाएं यम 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 जे, मारिया, मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती और मालवी, वही चार भाषाएं राजस्थान में आपकी बोली जाती हैं। मध्य प्रदेश में बघेली, निमाड़ी और मालवी भाषा का प्रयोग किया जाता है। छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ी बोला जाता है। बिहार में आपका तीन भाषाएं भोजपुरी, मगही और मैथिली बोला जाता है। जबकि झारखंड में भोजपुरी और अंगिका दो भाषाएं झारखंड में बोली जाती हैं, भोजपुरी और अंगिका। धन्यवाद मित्रों, आप सभी को हमारे प्रीमियम कोर्स से जुड़ना जुड़ने के लिए इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो सीरीज पर आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन अगले वीडियो में प्रोवाइड करेंगे हम सब। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।